chairman Rakesh Garg का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि पहली लोकसभा में प्रदेश के केमिस्ट को एकजुट करके सभी सीटें congress को जिताने का काम करेंगे। आगे विधानसभा में प्रदेश के पच्चीस हजार केमिस्ट और उनके साथ जुड़े करीब पांच लाख लोग बीजेपी सरकार का सफाया करेंगे। और क्या कुछ कहा, सुनिए आप।
आज हरियाणा congress ने बहुत से अलग अलग प्रकोष्ठों के जो चेयरमैन हैं उनकी नियुक्ति की है। ऐसे में हमारे साथ मौजूद हैं जो केमिस्ट सेल के चेयरमैन हैं और Rakesh Garg जी, उनसे बातचीत करेंगे कि क्या कुछ जिम्मेदारियां उनको congress पार्टी की तरफ से दी गई है और केमिस्ट सेल के लिए उनकी आगे की रणनीति क्या कुछ होने वाली है। आपका बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज़ पर।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम।
जी सर, पहले तो आपको इतनी बड़ी एक जिम्मेदारी सौंपी गई है, आपको चेयरमैनशिप दी गई है केमिस्ट सेल की, तो क्या कुछ जो तैयारियां होंगी आपके आने वाले समय में केमिस्ट सेल को लेकर, वो बताइए।
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के माध्यम से जो हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व है, आदरणीय सोनिया गांधी जी, राहुल गांधी जी, प्रियंका गांधी जी और हमारे प्रदेश के तमाम नेता चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, चौधरी उदय भान जी, हमारे आदरणीय सांसद दीपेंद्र हुड्डा जी और तमाम हम अपने नेताओं का धन्यवाद करते हैं कि हरियाणा प्रदेश के जो पच्चीस हजार से ज़्यादा केमिस्ट हैं, congress पार्टी ने मुझे लगता है इतिहास के अंदर पहली बार हम केमिस्टों को राजनीति में प्रतिनिधित्व देते हुए एक केमिस्ट सेल का निर्माण किया है। और मैं ये दावे के साथ कह रहा हूं, ये हिंदुस्तान के अंदर पहली बार हुआ है जब किसी राजनीतिक पार्टी ने केमिस्टों के लिए एक प्रकोष्ठ का गठन किया है। तो हम congress पार्टी के प्रति और उनके नेताओं के प्रति आभार व्यक्त करते हैं। दूसरी बात, केमिस्टों की अपनी व्यक्तिगत और उनकी व्यापारिक समस्याएं हैं, तरह-तरह के कानून हमारे ऊपर लादे जाते हैं, तरह-तरह के नए-नए ऐप्स लाकर हमारे बिजनेस को बड़ा जटिल बना दिया गया है। और उससे ज़्यादा बड़ी दिक्कत हमारे जो बिजनेस में आ रही है वो ऑनलाइन फार्मेसी को लेकर आ रही है, जो कि आज संवैधानिक रूप से और कानूनी रूप से पूरी तरह गलत है। लेकिन सरकारी संरक्षण के अंदर ऑनलाइन दवाइयों का धंधा फल भी रहा है और फूल भी रहा है। Being as a chemist association के अंदर जुड़े हुए हैं और आज जो पार्टी ने जिम्मेदारी दी है कि मुझे सेल का अध्यक्ष, मुझे सेल का प्रेसिडेंट बनाया है, तो पूरे प्रदेश का दौरा करेंगे, पूरे प्रदेश के केमिस्टों को जोड़ेंगे, congress पार्टी के साथ जोड़ेंगे और जो समस्याएं केमिस्टों की है निश्चित रूप से पार्टी के सामने उठाएंगे और जब सरकार आएगी तो उन सब समस्याओं का समाधान भी करवाएंगे।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
तो ये थे हमारे साथ Rakesh Garg जी, जिन्होंने बताया कि आगे की जिम्मेदारियों को वो किस तरीके से निभाएंगे और ऑनलाइन फार्मेसी को लेकर क्या कुछ रणनीति congress पार्टी या फिर केमिस्ट सेल चेयरमैन की तरफ से बनाई जाती है वो भी देखना रहेगा। कैमरा पर्सन इंद्रजीत के साथ मैं मेहंदी।